हेलो गाइस, सो फाइनली स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल sardarji educational में। तो बच्चों आज के इस वीडियो में class 10th का प्री-बोर्ड एग्जामिनेशन वाला पेपर हम देखेंगे social science का। साइंस का हमने डाल दिया था और इंग्लिश का भी हमने डाल दिया है। तो जैसे भी जित-, जिस जिस भी सब्जेक्ट को हमको मिल पा रहे हैं प्री-बोर्ड एग्जामिनेशन के, तो उनके क्वेश्चन हम आपको प्रोवाइड कर रहे हैं, वो पेपर हम आपको प्रोवाइड कर रहे हैं और विद solution प्रोवाइड कर रहे हैं। देखिए ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके लिए, क्योंकि ये जो पूरे भी कुछ सभी क्वेश्चन हैं नए ब्लूप्रिंट के आधार पर और नए प्रश्न बैंक के आधार पर आधारित हैं। तो इन प्रश्नों को आपको बहुत ही अच्छी तरीके से पढ़ना है और अच्छे से स्टडी करना है, क्योंकि क्वेश्चन आपके एग्जाम में संभावित प्रश्न है, ये फंस सकते हैं। ठीक है, मैं 100% की गारंटी नहीं लेता। देखिए 100% तो ऐसा नहीं कह सकते ना कि बोर्ड्स में फंसेगा, क्योंकि अगर 100% इसका मतलब पेपर लीक, ठीक है, तो बोर्ड से ऐसे पेपर लीक तो हुआ नहीं है, मतलब संभावित प्रश्न है, ये पेपर के ही हैं, तो इस वजह से इन प्रश्नों को पढ़ लेना। क्योंकि स्टडी तो करोगे ही, तो उनको भी स्टडी आपको कर लेना। पहला देखिए सही विकल्प है, राज्यसभा सदस्यों की संख्या क्या होती है? तो सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद कर लेना आपको। राज्यसभा लोकसभा दोनों के सदस्यों की संख्या पूछता है। राज्यसभा की संख्या होती है 245। अगला प्रश्न देखिए आप, मानव जनित आपदा है, मानव जनित आपदा क्या है? सूखा, बाढ़, भूस्खलन, सड़क दुर्घटना। तो ऑप्शन हो जाएगा सड़क दुर्घटना। क्यों? सड़क दुर्घटना मानव जनित आपदा है। बाढ़ वगैरह तो मनुष्य कर नहीं सकता, भूस्खलन, सूखा। ठीक है, सिंचाई में संबंधित योजना क्या है? तो वन उपयोजना। ठीक है, अगला देखिए, सोयाबीन प्रमुख उत्पाद राज्य है, तो मध्य प्रदेश। ठीक है, सोयाबीन का प्रमुख उत्पाद राज्य मध्य प्रदेश। वित्त विधेयक का निर्णय करता है कौन? लोकसभा अध्यक्ष। बहुत से बच्चे वित्त मंत्री करके आ जाएंगे, वित्त वित्त मिलेगा तो नहीं, ऐसा नहीं होता। लोकसभा अध्यक्ष वित्त विधेयक का निर्वा-, निर्णय करता है। इसके बाद आपको फिल इन द ब्लैंक्स देखना है। ठीक है, पहला है सोयाबीन उत्पादन में प्रथम स्थान प्राप्त भारतीय राज्य है कौन सा? तो ये हो जाएगा मध्य प्रदेश। ठीक है, अगला देखिए, करो या मरो का नारा डैश डैश आंदोलन में दिया जाता है, किस, किस आंदोलन में दिया गया था? तो ये भारत छोड़ो आंदोलन। कौन सा? भारत छोड़ो आंदोलन में करो या मारो का नारा दिया गया था, ये चीज़ याद रखिएगा। थर्ड क्वेश्चन देखिए, रानी अवंतीबाई डैश डैश जिले के रामगढ़ की रानी थी। रानी अवंतीबाई शिव, सिवनी जिले के, मध्य प्रदेश के सिवनी जिले के रामगढ़ की रानी थी। ठीक है, अगला देखिए, बचत बैंक लोगों के पैसे को एकत्रित करता है। ठीक है, जमा या पैसे को एकत्रित करता है। ठीक है, फिर सामाजिक वानिकी योजना को डैश डैश की वित्तीय सहायता प्राप्त होती है, किससे वि-, वित्तीय सहायता प्राप्त होती है? तो ये हो जाएगा विश्व बैंक। सामाजिक वानिकी को विश्व बैंक सहायता प्राप्त करता है। क्लियर। फिर सही जोड़ी बनाइए। पेरियार का संबंध हो जाएगा पेरियार तेलंगाना से, पेरियार का संबंध तेलंगाना से हो जाएगा। फिर इसके बाद आंध्र प्रदेश, ये हो जाएगा केरल।
मानकीकरण, इसका भारतीय मानक संस्थान, संविधान की व्याख्या, सर्वोच्च न्यायालय, दांडी यात्रा सन 1930, ठीक है, फिर से लगा लें, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा। चलिए आगे देखिए, एक वाक्य में उत्तर लिखिए। राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस कब मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस 15 मार्च को मनाया जाता है। कब? 15 मार्च को राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस मनाया जाता है। इसके बाद आप देखिए मृदा अपरदन से क्या तात्पर्य है। मृदा अपरदन, अपरदन मतलब मिट्टी का कटाव, ठीक है, मिट्टी का क्षय, मिट्टी का कटाव हो जाएगा, ठीक है। फिर जल से भरे रहने वाले क्षेत्र को क्या कहते हैं? तो बाढ़ कहलाएगा, ठीक है, बाढ़ कह सकते हैं हम, नदी तालाब को बाढ़ कह सकते हैं, ठीक है। फिर देखिए जैक ऑफ ट्रेड्स कहाँ जाता है, किसे कहा जाता है जैक ऑफ ट्रेड्स? तो ये हो जाएगा मैग्नीज अयस्क। क्या हो जाएगा बेटू? ये हो जाएगा मैग्नीज अयस्क। अगला देखेंगे आप, लोकसभा अध्यक्ष का चुनाव करते हैं कौन? लोकसभा अध्यक्ष का चुनाव लोकसभा के सदस्य, ठीक है, लोकसभा के सदस्य ही लोकसभा अध्यक्ष का चुनाव करते हैं। चलिए आगे देखिए, सत्य असत्य बनाइए। मिट्टी की उर्वरकता में कमी को मृदा क्षय कहते हैं, सत्य हो जाएगा। साइमन कमीशन फरवरी 1928 में आया था भारत, सत्य हो जाएगा। बेरोजगारी से लोकतंत्र की खतरा, लोकतंत्र को खतरा कोई नहीं है, ये असत्य हो जाएगा। उपभोक्ता संरक्षण नियम सन 1986 में लागू किया गया था, ये हो जाएगा सत्य। अब भारत की प्रथम रेलगाड़ी सन अठारह सौ तिरपन में चली थी, तो ये भी हो जाएगा सत्य, ठीक है। तो ये आपको देख लेना अच्छे तरीके से। इसके बाद ऑब्जेक्टिव के बाद आते हैं दो दो नंबर वाले क्वेश्चन जो कि इंपॉर्टेंट है, आपको स्क्रीनशॉट लेते जाना फटाफट। जैसे कि श्वेत क्रांति क्या है, हड़प्पा नीति क्या है, अधोसंरचना के प्रकार लिखिए, दिसंबर उन्नीस सौ अट्ठासी में वन नीति की प्रमुख विशेषताएं, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के दो उद्देश्य, जॉब कार्ड संबंधित शिकायत का समाधान कौन करता है, ठीक है, मिलावट क्या है, मुद्रा के कोई दो कार्य सबसे इंपॉर्टेंट है, मुद्रा के कार्य, ये क्वेश्चन पढ़ लेना। सेवा क्षेत्र क्या है, उपभोक्ता शोषण के क्या आशय है, वनों से हमें प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष लाभ सबसे इंपॉर्टेंट है, वेरी मोस्ट क्वेश्चन है। हरित क्रांति की विशेषताएं, ठीक है, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा। फिर पर्यावरण के लिए वन, वन क्यों आवश्यक है, मध्य प्रदेश खनिज संपदा का भंडार, नरम दल और गरम दल के बीच क्या अंतर था स्पष्ट कीजिए, ऊर्जा के परंपरागत और गैर परंपरागत साधनों की तुलना। इसके बाद आप देखेंगे राष्ट्रीय जागृति के विकास, अरे सॉरी, हाँ, राष्ट्रीय जागृति के विकास में किन किन भारतीय समाचार पत्रों ने अपनी भूमिका निभाई थी। इसके बाद ब्रिटिश सरकार द्वारा उठाए गए समाज सुधार के कार्यों से भारतीयों को क्यों संतुष्ट थे। फिर प्रदूषण का मानव जीवन पर क्या प्रभाव पड़ा, वन जलवायु कैसे नियंत्रित करते हैं, तो सारे चीज़ें आपको याद कर लेना है। इसके बाद छोटा नागपुर पठार वेरी मोस्ट है। भारतीय अर्थव्यवस्था में कृषि के योगदान को स्पष्ट कीजिए। आपदा प्रबंधन से आप क्या समझते हैं, नागरिकों के मौलिक अधिकार, मौलिक कर्तव्य, नीति निर्देशक तत्व सभी पढ़ लेना। संघात्मक, संघात्मक और संसदात्मक ये व्यवस्था पर वर्णन सबसे इंपॉर्टेंट है।
क्रांतिकारी आंदोलन का भारत के इतिहास में महत्व स्पष्ट कीजिए। झंडा सत्याग्रह, बेरोजगारी दूर करने के उपाय सबसे महत्वपूर्ण विशेषता, ये दोनों क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके बाद मुद्रा के प्रमुख कार्य, उपभोक्ता का शोषण क्यों होता है, भारत में बेरोजगारी दूर करने के पांच उपाय, ठीक है, इन क्वेश्चंस को आपको अच्छे तरीके से स्टडी करना है। भारत छोड़ो आंदोलनों, आंदोलन की असफलता के कारण थे कि पांच कारण लिखिए, ये वेरी मोस्ट है। आतंकवाद का सामान, सामान पर क्या प्रभाव पड़ा, पड़ता है, भारतीय स्वाधीनता अधिनियम क्या है, ठीक है, इन क्वेश्चंस को, और ये पंचायती राज व्यवस्था सबसे इंपॉर्टेंट है बेटा, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, तो इन क्वेश्चंस को आपको पढ़ लेना है। ये फिर लास्ट में भारत के मानचित्र में निम्नलिखित बिंदुओं को अंकित करना बहुत ही महत्वपूर्ण है। ये वाले क्वेश्चन तो आते ही आते हैं। मौसमी, मौसमी दशाओं को स्पष्ट करते हुए संकेत बनाइए, बिंदुओं को अंकित कीजिए, सारी चीज़ें आपको स्टडी कर लेनी है अच्छे तरीके से, है ना। तो ये प्रश्न आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगी एग्जाम के लिए 100%, ठीक है। तो अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करिएगा। आज के वीडियो में इतना ही था। All the best for exams. जय हिंद, जय भारत।